इस क्लिप की रिक्वेस्ट बहुत दिनों से मेरे पास आ रही थी। बहुत सारे सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स चाहते थे कि ये क्लिप मैं आपके साथ डिस्कस करूँ। तो यस गाइस, ये क्लिप मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ, जहाँ पर Sidharth और Shehnaaz के बीच में होगी कुछ डबल मीनिंग बातें या यूँ कहें कि हेल्दी फ्लर्ट नज़र आएगा हमें। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। तो ये जो क्लिप है वो बहुत स्टार्टिंग डेज़ की है, जब वाइल्ड कार्ड्स की एंट्री हुई थी। उसके बाद ना Shehnaaz बहुत लोनली फील कर रही थी, उसे अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि वाइल्ड कार्ड में हिमांशी की भी एंट्री हो चुकी थी घर में। तो Shehnaaz का मूड बहुत ऑफ था। तो वहाँ पर इससे पहले वाले सीन में Sidharth ने बहुत मनाया, Shehnaaz का मूड लाइट करने की कोशिश की थी और Shehnaaz के फेस पे एक स्माइल भी आ गई थी। उसके बाद भाऊ और शेफाली जरीवाला वहाँ पर आते हैं और गार्डन एरिया में आके Shehnaaz को मतलब पूल में धक्का दे देते हैं और वहाँ पर पूल में ये सारी मस्ती होने लगती है। अब शेफाली जरीवाला और Shehnaaz होते हैं पूल में और पूल के बाहर जो घास वाला सोफ़ा था वहाँ पर Sidharth लेटे होते हैं और तहसीन भी बाहर होता है और भाऊ भी बाहर होते हैं। तो तहसीन पूनावाला कहता है जरीवाला से कि Shehnaaz को स्विमिंग सिखाओ। अब Shehnaaz स्विमिंग नहीं करना पसंद करती, उसे अच्छा नहीं लगता और थोड़ा वो डरती भी है पानी से और पूल में जाने से। तो शेफाली जरीवाला कोशिश करने लगती है वहाँ पर Shehnaaz को स्विमिंग सिखाने की और इस तरह से स्विमिंग की ही बातें वहाँ पर चल रही होती है। इतने में Shehnaaz के दिमाग में आता है एक सवाल और Shehnaaz तहसीन से पूछती है कि आ, मुझे बताओ कि रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है, what is reproduction. तो यहाँ पर तहसीन अपनी समझदारी लेकर आता है और वो कहता है कि reproduction is the production of my body, reproduce in my child. तो Shehnaaz कहती है गलत है, गलत है, ये ऐसा नहीं है, ये गलत है। फिर Sidharth कहता है कि प्लांट्स में भी तो हो सकता है ना। फिर तहसीन कहता है कि मैं अपना रिप्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ। तो Sidharth कहते हैं उसने तुझे ये थोड़ी ना पूछा है कि what is your reproduction. फिर Shehnaaz कहती है बताओ यार, जल्दी बताओ what is reproduction. अब शुक्ला जी हो जाते हैं थोड़े से नॉटी। अब भाई Shehnaaz पूल में है और इतनी ज़्यादा हॉट लग रही होती है, तो Sidharth कैसे ना नॉटी हो जाए, Sidharth की नज़रों में कैसे ना शरारत आ जाए। और यहाँ पे Sidharth बहुत हेल्दी फ्लर्ट कर रहे होते हैं Shehnaaz से। तो Sidharth ना बातों बातों में कब डबल मीनिंग बातें कर जाते हैं ना, कुछ लोगों को समझ में ही नहीं आता, लेकिन हम बैठे ना यार बाहर ये सारी बातें नोटिस करने के लिए। और यहाँ पर Sidharth बहुत बहुत ज़्यादा एक अलग जोन में होते हैं और कुछ अलग अंदाज में यहाँ पर बात करते हैं। और यहाँ पर Sidharth कहते हैं कि क्या चाहिए तुझे, नोट्स चाहिए या तुझे देखना है प्रैक्टिकली, मतलब तुझे नोट्स चाहिए या तुझे प्रैक्टिकल चाहिए। तो Shehnaaz कहती है नोट्स चाहिए। तो Sidharth कहता है मुझे लगा तू प्रैक्टिकल बोलेगी। तो यहाँ पे Sidharth किस नोट्स और किस प्रैक्टिकल की बात कर रहे हैं ये तो मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है यार, आप सब इतने एडल्ट हो कि समझ सकते हो कि रिप्रोडक्शन को कैसे प्रैक्टिकली Sidharth बताना चाह रहा था। और Shehnaaz के साथ तो जब Sidharth इस तरह से फ्लर्ट कर रहा होता है ना, मतलब हेल्दी फ्लर्ट कर रहा होता है, डबल मीनिंग बातें कर रहा होता है ना, तो कुछ अलग ही अंदाज में होता है। और Sidharth की नज़रें इस समय कुछ अलग ही बयां कर रही होती है। और यहाँ पे जो मोमेंट क्रिएट होता है ना, सचमुच बहुत ज़्यादा Romantic लगता है। और ये एक अनसीन अनदेखा है और बिग बॉस 13 के एपिसोड्स भी मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ ना, उसी का ये एक अनसीन पार्ट है। और ये वीडियो आज जब मैंने देखा तो मुझे लगा ये क्लिप आपके साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए और बहुत सारी रिक्वेस्ट भी इसे लेकर आ रही थी। बट हाँ, ये प्रैक्टिकल वाली बात क्या है वो तो आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं यार। हम ऐसे ही तो shehnaazians नहीं बने ना, Sidnaaz की प्यार को और इन बातों को हम बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं, इसलिए तो हम आज इतने अच्छे से Shehnaaz के हर मोमेंट को समझ पाते हैं, उनकी अनकही बातों को समझ पाते हैं, उनकी डबल मीनिंग बातों को भी समझ पाते हैं, उनके हेल्दी फ्लर्ट को भी समझ पाते हैं। तो यस गाइज, ये क्लिप आपको कैसी लगी comment करके मुझे ज़रूर बताएगा। और इस मोमेंट पर मेरी डिकोडिंग अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच पाएंगी जल्द से जल्द। Thanks for watching guys.